जय हिंदी दोस्तों, पिछले दिनों में आपने सुना होगा कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में एक बड़े मिसन को अंजाम दिया था और उस समय उस मिसन को अंजाम देने में उसने दो हत्यारों का उपयोग किया था पहला तो था एक खतरनाक ड्रोन और दूसरा उसमें लगने वाली एक मिसाल उस समय उन्हें दोनों हत्यारों की काफी ज़्यादा चर्चा हुई थी सबसे ज़्यादा जिसे हत्यार की चर्चा हो रही थी वो था उसके नए जमाने का एडवांस टेकनोलोजी से बना हुआ ड्रोन उस ड्रोन का नाम है MQ-9B Predator Drone अब खबर आ रही है कि भारत अमेरिका से इस ड्रोन को खरीद सकता है इस डेल को लेकर पिछले काफी समय से भारत और अमेरिका के बीच बात चीत चल रही है लेकिन अब बहुती जल्द भारतिय सेना के बेड़े में MQ-9B Predator Drone सामिल होने वाला है तीन अरब डॉलर यानि की 22,000 क्रोड रुपए से अधिकी की लागत वाली तीस प्रिडेटर आर्मरी ड्रोन को खरीदने के लिए भारत और अमेरिका के बीच बातचीत आखरी दोर में है हालांकि कुछ मुद्दू को सुल जाया जाना बाकी है दोस्तो भारत जिस वर्जन को खरीदने जा रहा है उसे दुनिया का most advanced drone कहा जाता है दोस्तो आपको इस drone के भारत आने की तारिक बताएं उससे पहले इस drone की खाशितों को जान लेते हैं दोस्तो इससे पहले यह drone 2020 में इरानी जनरल कासिम सुलेमानी को निसाना बनाने के बाद भी चर्चा में आया था इस drone की खूबियां यह है कि यह drone चमगादर की तरह रात में देख सकता है उल्लू की तरह सांती से उड़ सकता है बाज की तरह हमला करके गायब हो सकता है मान लो की यह एक शिकारी है यह दुनिया का सबसे कूपिया और ताकतवर जासूस है दोस्तो इस drone को उड़ाने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है जो ग्राउंड इस्टेशन पर बेट कर वीडियो गेम की तरह इसे चलाते है इसकी एक खायशत जानकर आप हैरान रह जाएंगे वो यह कि यह दुनिया का पहला ऐसा drone है जो हंटर, किलर, UAV, स्रेडी में सबसे जादा समय तक और जादा उचाई से निगरानी करने में सक्सम है यह हवा में लंबे समय तक उड़ान भरने की इक्षमता रखता है यह साड़ी 1100 मिल की दूरी और 50,000 फिट की उचाई पर उड़ान भर सकता है इसकी रेंज है पूरी 1900 किलोमेटर की और यह अपने 1700 किलोग्राम वजन का हत्यार ले कर जा सकता है इसकी गती लगबग 500 किलोमेटर परती गंटा होती है और फिर 50,000 फिट की उचाई से यह दुस्मन पर मिसाईल से हमला कर सकता है इसे इस तरह से डिजाइन किया गया है कि लंबी दूरी की उन जगओं पर जहां पर वायू से नहीं पहुँच पाई वहां यह पहुँच सकता है और उसे मिसन को अंजाम दे सकता है इसे अमेरिकी कमपनी जनरल एटोमिक से बनाती है यह किसी भी तरह की मिसन के लिए भेजा जा सकता है जैसे की सर्विलांस हुआ जासू सी करनी हो सूचना जमा करनी हो या फिर दुस्मन के ठिकानू का पता लगाना हो या फिर दुस्मन के ठिकानू पर चुपके से हमला करना हो इसके अंदर खास त्रेक के रेडार भी लगे हुए हैं जो किसी भी त्रेक के टारगेट को खोज सकते हैं दोस्तो शाड़ी 400 किलोग्राम वजन का बम में और चार हेल फायर मिसायल भी यह ड्रोन अपने साथ लगा सकता है दोस्तो इस ड्रोन MQ-9B के दो परकार है पहला है स्काई गारिडियन और दूसरा है सी गारिडियन स्काई गारिडियन ड्रोन उडान भरने के बाद 1800 मिल यानि की 3900 किलोमेटर तक उड़ सकता है यानि इसे मध्य भारिट के किसी एयर बेस से उड़ाया जाए तो यह जम्मू कस्मीर में चीन और पाकिस्तान की सिमा तक निगह बानी कर सकता है यह ड्रोन 50,000 फिट के उचाई पर 35 गंटे तक उड़ान भरने में सक्सम है इसके अलावा स्काई गार्डियन ड्रोन 6,500 पाउंड का पेलोड लेकर उड़ सकता है दोस्तों ऐसा नहीं है कि भारत ने पहले इस ड्रोन को काम में नहीं लिया है भारत इस ड्रोन की खोबियों को पहले ही परक चुका है और अब पूरी तरह संतुल्ष्ट होने के बाद ही भारत ने इसे खरीडने का मन बनाया है 2020 में इंडियन नेवी को हमारी समुदरी सीमा की निगरानी के लिए अमेरिका से दो MQ-9 BC गार्डियन ड्रोन एक साल के लिए लीज पर मिले थे बाद में इस लीज टाइम को बड़ा दिया गया था भारत नो सेना हिंदे महासागर छेतर में चीनी सेना PLA के युदपोतों सहीते चीन की बढ़ती गती विद्यू पर नज़र रखने के लिए अपनी निगरानी तंतर को मचबुद कर रही है जिसके लिए इन ड्रोन को सबसे ज़्यादा तहरी जिदी गई है इन दो ड्रोन के बारे में जानकारी देते हुए कुछ रक्षया एक्सपर्ट ने बताया कि इन्होंने बहुत अच्छा परदर्सन किया है और इन्होंने भारतिय नोसेना की समुद्री एवं इस्तलिय सीमा पर गसत के लिए करीब कीन हज़ार घंटे उडान भरी है भारतिय सेना MQ9 के परदर्सन से परबावित हुई है यानि कि कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि भारतिय सेना MQ9 के परदर्सन से काफी ज़्यादा परबावित हुई है जनरल एटोमिक से गलोबल कोर्पोरेशन के मुख्या कारियकारी डाक्टर विवेक लाल ने बताया कि दोनु सरकारों के बीच खरीदिदारी कारियकरम पर बातचीत अंतिम चरण में है उन्होंने कहा कि हमारा मानना है कि MQ9B अडिगरहन कारियकरम को लेकर अमिरिका और भारत सरकारों के बीच बातचीत अंतिम चरण में है इस ड्रोन को तीनु ससस्तर भलू यानि की धल सेना, वायू सेना और नो सेना के लिए खरीदा जा रहा है दोस्तों अगर आपको याद हो तो इसी साल अप्रेल में वान से गटन में भारत और अमेरिका के बीच विदेश और रक्षया मंतर इस्तर की बात चीत हुई थी अंदाजा लगाया जाता है कि इस ड्रोन के खरीदी पर इसी वक्त में चर्चा हुई थी भारतिय नो सेना ने इस ड्रोन की खरीद के लिए परस्ताव किया था और तीनु से नाउं को दस दस ड्रोन मिलने की संभावना है इन 30 ड्रोन को चीन के साथ लगने वाली Line of Actual Control यानि के LAC और भारत की समुद्री सीमा में सर्विलांस और सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा दोस्तों वही कस्मीर के पहाड़ी इलागों पर नजर रखने के लिए इंडियन आर्मी फिलाल में इस्टरेल से खरीदेगे ड्रोन का इस्तेमाल कर रही है लेकिन जो अमेरिका से अब ड्रोन खरीदे जा रहे हैं वो प्रियरेटर ड्रोन जेट की रवतार से उड़ते हैं इन ड्रोन के मिलने के बाद भारत पाकिस्तान और चीन पर आसानी से नजर रख सकेगा